हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज हम लोग Accounts के chapter Cash Book को लेकर डिस्कस करेंगे, जिसमें हम पूरे थ्योरी और सम्स दोनों को कवर करेंगे। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग थ्योरी करते हैं, जैसा कि हम Accounts के हर chapter में करते हैं। सो Cash Book क्या है? Cash Book जिसे बुक ऑफ ओरिजिनल एंट्री से लेकर प्राइम एंट्री से लेकर बुक ऑफ फाइनल एंट्री भी कहते हैं। मतलब Cash Book में हम स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक का सब काम करते हैं, चाहे वो कैश से रिलेटेड हो या बैंक से रिलेटेड। अब वो कैसे करते हैं वो हम डिटेल में आगे देखेंगे। सो, ऐसा बुक, ऐसा खाता इन विच ऑल कैश या बैंक ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड, जितने भी बैंक के या कैश के ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन का मतलब होता है लेन देन, सो बैंक या कैश से रिलेटेड जितने भी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड होते हैं उन्हें हम Cash Book कहते हैं। सो, हम इसके एक्सप्लेनेशन से समझ सकते हैं कि Cash Book हमारे डे टू डे बिजनेस के लिए कितना ज़रूरी होगा, क्योंकि बिजनेस ओवरऑल कैश या बैंक पे डिपेंड होता है, ठीक है, ट्रांजैक्शंस डेली के होते हैं, तो Cash Book सीखना कितना इंपॉर्टेंट है और ये हमारे बिजनेस में आगे कैसे काम आता है। और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट chapter है, स्पेशली class 11 के लिए, ठीक है। class 11 को इस chapter से बहुत बेनिफिट होगा क्योंकि ये chapter बहुत ही ईजी है, आप जल्दी समझ जाओगे और एग्जाम में क्वेश्चंस भी सॉल्व कर पाओगे, ईजी क्वेश्चंस आते हैं। अब देखेंगे टाइप ऑफ Cash Book. अगर हम टाइप ऑफ Cash Book की बात करें तो यहाँ पे 5 टाइप मैंने लिखा है, लेकिन स्पेशली class 11 के सिलेबस में इतना नहीं होता है। मैं आपको पार्ट टू पार्ट सब समझाने की कोशिश करूँगी। एक होता है Single Coloumn Cash Book, फिर डबल कॉलम, फिर ट्रिपल कॉलम, फिर मल्टी कॉलम एंड लास्ट होता है पीटी Cash Book, ठीक है। आपको ज़्यादा नहीं सीखना, आपको सिंगल डबल ट्रिपल भी आप सीख लोगे बहुत है, और पीटी Cash Book सीख लोगे तो हो जाएगा class 11 के लिए, ठीक है, या फिर जिस हिसाब से आपके सिलेबस में होता है। लेकिन स्पेशली इंपॉर्टेंट होता है डबल कॉलम सीखना। Single Coloumn से हमें नॉलेज हो जाता है, हम बेसिक सीख लेते हैं। आज की क्लास में हम लोग Single Coloumn Cash Book देखेंगे, तो चलिए अब सम देखते हैं। दोस्तों ये है format Single Coloumn Cash Book का, और चलिए पहले सम देखते हैं। तो सम देखते ही हमें समझ में आ जाएगा कि हमें सिंगल कॉलम बनाना है कि डबल कॉलम, क्योंकि सम में मेंशन रहता है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है Single Coloumn Cash Book. सो यहाँ पे क्वेश्चन है problem 1, write up S A class single column cash book for the month of April 2024। Cash Book जो होता है वो हम लोग मंथली बेसिस पे बनाते हैं। फ्रॉम द फॉलोइंग, तो यहाँ पर हमें 2024 अप्रैल की डाटा सब दी हुई है। सो 1 तारीख को है कैश इन हैंड 1650, 7 तारीख का दिया हुआ है कैश सेल, ऐसे करके सम। लास्ट में हमें बताया गया है requirement prepare cash book at April 30 2024। Cash book monthly basis बनता है, 1 तारीख से शुरू होकर लास्ट जो डेट होगा उस तारीख तक हमें बनाना पड़ता है, ठीक है। सबसे पहले फॉर्मेट कैसे लिखेंगे वो देखते हैं। ये है फॉर्मेट, ठीक है, जैसे कि इन द बुक्स ऑफ, तो जिसके भी नाम पे है, जैसे यहाँ पे सम लिखा हुआ है S.A. Classes Cash Book, ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे इन द बुक्स ऑफ S.A.
classes, ठीक है। फिर Cash book यहाँ पर तो जो भी कॉलम का हम Cash book बना रहे हैं वो यहाँ पे लिखते हैं, जैसे Single Coloumn, डबल कॉलम, तो यहाँ पर Single Coloumn का सम है इसलिए हम यहाँ पे Single Coloumn लिखेंगे। इसके बाद date, particulars, V N, L F, V N का मतलब है वाउचर नंबर, एल एफ का मतलब है लेज़र फॉलियो, रुपीज़। ये इतना पार्ट है डेबिट साइड, फिर यहाँ से इतना पार्ट है क्रेडिट साइड, ठीक है। सेम क्रेडिट साइड के लिए भी date, particulars, V N, L F और रुपीज़। डेबिट क्रेडिट लिखना बहुत ज़रूरी है। ये पूरा परफॉर्मा फॉर्मेट अगर हम नहीं लिखते हैं तो आप भले ही सम का आंसर निकाल के आ जाओ, आपका मार्क्स कटेगा, ठीक है। तो ये लिखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है Accounts के हर सम में। अब हम सम सॉल्व करते हैं, बहुत ही ईजी है Single Coloumn बनाना। सबसे पहला 1 अप्रैल 2024 की बात की गई है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे 2024 फर्स्ट अप्रैल, ठीक है। फर्स्ट अप्रैल को क्या था, कैश इन हैंड, यानी कि बैलेंस था हमारे पास। कब का बैलेंस, मार्च का बैलेंस बचा हुआ है अप्रैल में, तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू बैलेंस बीडी, ठीक है। टू बैलेंस बीडी कितने रुपीज़ हैं यहाँ पर, 1650 कैश इन हैंड, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 1650। अब इसके बाद 7 तारीख का जो एंट्री है, ये 1 तारीख की एंट्री हो गई, ठीक है। Cash book में जब भी पैसे कहीं से आते हैं तो हम उसे यहाँ मेंशन करते हैं, और जब भी पैसे कहीं को जाते हैं तो यहाँ मेंशन करते हैं, ठीक है। तो आप अपने नॉलेज के लिए लिख सकते हो, अगर पैसा कहीं से भी आएगा, इनकम होगा तो हम इस साइड लिखेंगे, पैसा कहीं को भी जा रहा है, एक्सपेंस हो रहा है तो हम इस साइड लिखेंगे। ये आप लोग मेंशन मत करना, ये मैं आपके नॉलेज के लिए बता रही हूँ, इनकम और एक्सपेंस। जैसे कि हमारे हाथ में बैलेंस था तो हमने यहाँ पर लिखा, अब कहीं से अगर पैसा निकलेगा हमारे अकाउंट से तो हम इस साइड लिखेंगे। जो Single Coloumn होता है उसमें सिर्फ एक रुपीस का कॉलम होता है, डबल कॉलम में हमें ऐसे दो कॉलम बनाने पड़ेंगे। जब मैं डबल कॉलम आपको बताऊंगी तो उसमें मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। सो कैश इन हैंड हमारे पास है। अब हम बात करते हैं कैश सेल्स की, जो कि है 7 तारीख को। तो इसका मतलब क्या है कि हमने सेल किया जिसके वजह से हमें कैश आया, कैश आया यानी कि इनकम हुआ। कैश आएगा तो डेबिट साइड, जाएगा तो क्रेडिट साइड। तो कैश आया है, कैश सेल हुआ है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे 7 अप्रैल को, 7 अप्रैल को कैश सेल, तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू सेल्स, नरेशन में हम यहाँ पर लिख सकते हैं कैश सेल्स। कितने रुपीज़ का हुआ, 16,000, तो 16,000 रुपीज़ हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। इसके बाद फिर नेक्स्ट 15 तारीख को क्या हुआ, पेड चेक टू क्रेडिटर्स। अब हमने चेक दिया है यानी बैंक से पैसा गया है, लेकिन यहाँ पर जो Single Coloumn होता है वहाँ पर हम चाहे वो कैश आए चाहे, अ, कैश आए चाहे बैंक से पैसे आए, हम उसे दिखाते हैं एक ही कॉलम में। वही डबल कॉलम में हम दो भाग में बांट देते हैं, कैश वाले को कैश में डालते हैं, बैंक वाले को बैंक में, ठीक है। लेकिन यहाँ पर Single Coloumn में हम एक ही एंट्री करेंगे। तो paid cheque to creditors, creditors को हमने पेमेंट किया, ठीक है, बैंक के थ्रू, लेकिन हम यहाँ पे एंट्री करेंगे तो पैसा गया क्योंकि हमने पैसा पेड किया है, तो गया तो इस साइड, कितने तारीख को, 15 तारीख को, तो 2024 अप्रैल पंद्रह, ठीक है। यहाँ पर हम लिखेंगे बाई बैंक, यहाँ पर नरेशन में हम डालेंगे पेड टू क्रेडिटर। ये नरेशन में जस्ट हम शॉर्ट एक इन्फॉर्मेशन डालते हैं कि पैसे कहाँ गए, किस वजह से गए, ताकि हमें याद रहे जब हम चेक करें तो। सो, कितने रुपीज़ है, फोर थाउजेंड, ठीक है। पैसे आ रहे हैं तो इस साइड, जा रहे हैं तो इस साइड, बस इतना ही ध्यान रखना है और कुछ भी नहीं है सिंगल कॉलम में। नेक्स्ट है wages paid in cash. Wages का मतलब है मजदूरी, तो मजदूरी का पैसा पे हुआ यानी सैलरी पे हुआ कैश में, ठीक है। पैसा आया या गया, पैसा गया तो गया तो क्रेडिट साइड, ठीक है। तो बीस तारीख को, बीस तारीख को हम लिखेंगे बाई कैश, किस चीज़ में गया तो वेजेस पेड। कितने रुपीज़ का वेजेस गया, टू थाउजेंड टू फिफ्टी, ठीक है। फिर इसके बाद नेक्स्ट एंट्री है पेड ऑफिस एक्सपेंसेस। ऑफिस का भी खर्च हुआ एक सौ अस्सी रुपये का, तो सेम ट्वेंटी वन अप्रैल को बाई कैश, फिर यहाँ पे लिखेंगे ऑफिस एक्सपेंसेस, कितने रुपीस का, one eighty rupees. Cash received two thousand eight fifty, ठीक है। कैश रिसीव्ड हुआ यानी कि पैसा आया, तो अट्ठाईस अप्रैल का एंट्री है टू कैश, कैश रिसीव्ड। कितने रुपीस का कैश रिसीव्ड हुआ है, दो हज़ार आठ सौ पचास। बस कुछ नहीं, हमें बस ये करना है, पैसे कहाँ से आ रहे हैं, आ रहे हैं तो इस साइड डाल देना है, जा रहे हैं तो इस साइड डाल देना है, बस। तो बन गया हमारा कैश बुक। सारी एंट्रीज हमने कर दी। और भी आपको कई सारी एंट्रीज मिल सकती है जो आपको नहीं समझ में आए, आपने बस उसमें ये देखना है कि पैसे आ रहे हैं या जा रहे हैं। अगर आ रहे हैं तो आपने इस साइड डाल देना है ऐसे ही लिख के। ये आप कहाँ से लिखोगे ये सब वर्ड, तो आपको जो एंट्री में लिखी हुई है वही वर्ड आपको कॉपी कर देनी है, ठीक है। अब हम इसको टोटल कैसे करते हैं मैं आपको वो बताती हूँ। सो टोटल करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक, अब हम देखेंगे किस साइड ज़्यादा है, ठीक है। जैसे यहाँ पर और इन दोनों साइड को प्लस करके देख लेते हैं, या फिर ऐसे लॉजिक लगा के, जैसे यहाँ पे सिक्सटीन थाउजेंड है तो नॉर्मल सी बात है इस साइड ही ज़्यादा होगी, तो जिस साइड भी ज़्यादा रहेगा ना उस साइड को हम प्लस करेंगे। तो यहाँ के जितने भी एंट्रीज हैं हम सबको प्लस करके लिखेंगे। सो कैलकुलेट करके आ रहा है ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो जिस साइड ज़्यादा है उसी को हम दोनों साइड लिखेंगे। इस साइड भी हम सेम यहाँ पे लिखेंगे ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और जिस साइड कम होता है फिर वहाँ पे माइनस कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम फिर लिखेंगे अप्रैल का जो लास्ट डे होगा यानी कि थर्टियथ अप्रैल को, थर्टियथ अप्रैल को हम यहाँ पर लिखेंगे बाई बैलेंस सी डी, ठीक है। और इस अमाउंट से बीस हज़ार पाँच सौ से हम माइनस करेंगे इन तीनों अमाउंट को, तो बीस हज़ार से माइनस करेंगे फोर थाउजेंड, फिर माइनस करेंगे two thousand two hundred fifty, फिर माइनस करेंगे वन एटी, तो आएगा फोर्टीन ज़ीरो सेवन ज़ीरो।
ठीक है, तो ये आ गया बाई बैलेंस सीडी, मतलब यहाँ पर अकाउंट ख़त्म होता है अप्रैल का। अब ये भी हो सकता था कि इस साइड ज़्यादा आता तो हम सेम करते, इस साइड ज़्यादा आता तो इन दोनों साइड में लिखते और फिर इसमें से ये तीनों अमाउंट को माइनस करके यहाँ पर लिख देते। ठीक है, तो ये जो बाई बैलेंस सीडी अप्रैल का है ये मई के लिए क्या हो जाएगा, टू बैलेंस बीडी। जैसे कि यहाँ पर मार्च का बैलेंस सीडी क्या हो गया था, टू बैलेंस बीडी, ऐसे ही यहाँ का by balance CD next month यानी मई के लिए टू बैलेंस बीडी हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमें समझ में आता है कि इतना बैलेंस हमारे पास बचा। तो ये था सिंगल कॉलम कैश बुक, बहुत ही इजी है, कोई भी एंट्री रहे कैसे भी रहे हमें उससे मतलब नहीं है, बस हमें ये देखना है पैसे आए कि गए। ठीक है, और ऐसे करके लिख देना है। सो ये सिंगल कॉलम आई होप आपको समझ में आया होगा, इजी लगा होगा। सो अभी आपको कैश बुक से रिलेटेड और भी बहुत सारे सम दिखेंगे, double column, triple column, PT cash book, सब कुछ मैं आपको बताने की कोशिश करूँगी। आपको वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो समझ में आई, सम समझ में आ रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। कोई नए चैप्टर पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं। आपको अगर क्लास लेनी है तो आप उसके लिए भी हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन आपको व्हाट्सअप में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ओके, सो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें और अगर आपको इस सम के नोट्स चाहिए तो आप उसके लिए भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you friends.